अगर आप दस हजार रुपए पर मंथ की SIP करेंगे आने वाले 40 सालों के लिए, तो 40 साल बाद 12% से ग्रो होते होते आपका पैसा पहुँचने की एक्सपेक्टेशंस होती है 11 करोड़ तक। इसी की जगह अगर आपने अपनी इसी SIP में एक छोटा सा चेंज कर दिया, ज्यादा बड़े चेंज की बात नहीं करने वाला हूँ, छोटा सा चेंज की बात करने वाला हूँ, और आपका 11 करोड़ का कॉर्पस बन सकता है 35 करोड़ का। सोच के देखिएगा, एक छोटा सा चेंज और 20 करोड़ के ऊपर का आपको फायदा होने की चांसेस हो जाते हैं। डिटेल में समझेंगे आज के इस वीडियो में। मुझे पता है आपको stock market, trading, IPO, FPO बहुत इंटरेस्ट आता है, पर एट द सेम टाइम मैं हमेशा कहता हूं अगर आप पीस ऑफ माइंड के साथ ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो आपके लॉन्ग टर्म गोल्स के लिए प्रॉपरली mutual fund का पोर्टफोलियो होना चाहिए जो प्रॉपरली बना हुआ है। इसीलिए हमने personalfinance की फ्री सीरीज इस चैनल पर भी चला रखी है, उसी का ये नेक्स्ट वीडियो होने वाला है। तो चलिए चलते हैं सीधा स्क्रीन पे, एक एक पॉइंट को कैलकुलेशन के साथ मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं, कंप्लीट बैक एंड कैलकुलेशन भी आपको दिखाऊँगा ताकि सारी शक शंका दुविधा आपके लिए सॉल्व हो जाए। डिफरेंट डिफरेंट फिगर पे, डिफरेंट परसेंटेजेस पे किस तरीके से काम करेगा, चलिए समझते हैं। यहां पे आप चेकआउट कर सकते हो, हमने दस हजार रुपए पर मंथ की SIP की बात करी है। एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न अभी 12% का रखा है और 5% का इन्फ्लेशन रखा है। ये बीच वाले दो लाइनों को अभी आप छोड़ दीजिए, इसको आप इग्नोर कीजिए। अगर आपने एक साल तक की SIP करी है तो टोटल आपने निवेश कर दिया है वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, दस हजार रुपए एक महीने का मल्टीप्लाई बाय बारह, एक लाख बीस हजार रुपए निवेश कर दिया है। एक साल बाद इस एक लाख बीस हजार रुपए की वैल्यू हो जाएगी one lakh sixteen thousand eight one two, because inflation हमने 5% का लिया है, 5% से आपके पैसे की वैल्यू डिक्रीज हो जाएगी। अगर आपका ये दस दस हजार रुपए की SIP चल रही है 12 महीने की, तो 12 महीने बाद आपकी SIP की वैल्यू रहेगी one lakh twenty one thousand two forty seven rupees और इन्फ्लेशन एडजस्टेड रहेगा one lakh fifty seven thousand four seventy three rupees. आप सपोज करते हैं यही SIP आपने 40 साल के लिए चला दी, तो 40 साल बाद आपका टोटल निवेश हो चुका होगा 48 लाख रुपीस का। इन्फ्लेशन एडजस्ट करके इस 48 लाख रुपीस की वैल्यू होने वाली है 20 लाख सेवेंटी थ्री थाउजेंड। आपके फ्यूचर अमाउंट जो आपकी इस SIP का अमाउंट हो जाएगा वो हो जाएगा 11 करोड़ 70 लाख एंड सिक्सटी थाउजेंड रुपीस और इन्फ्लेशन को एडजस्ट करने के बाद इस पैसे की वैल्यू होने वाली है 1 करोड़ 66 लाख। ये मैंने इन्फ्लेशन का फिगर इसलिए लगाया है क्योंकि आपको पता चलना चाहिए कि अगर आज के टर्म्स में आप किस कॉर्पस तक पहुँचेंगे 40 साल बाद, आपको पता होनी चाहिए। आज के दिन आपको लग सकता है कि अरे 11 करोड़ का कॉर्पस तो मेरे लिए बहुत हो गया, पर 11 करोड़ का कॉर्पस की आज की टर्म्स में वैल्यू होने वाली है 1 करोड़ 66 लाख। अब आपको ये देखना है कि क्या 1 करोड़ 66 लाख आपके लिए सफिशिएंट है या फिर नहीं। ये कंप्लीट टेबल आपके लिए बन गई है। 5 साल में आप पहुँच जाएँगे 8 लाख के कॉर्पस तक और जो इन्फ्लेशन एडजस्टेड हो जाएगा six lakh thirty two thousand. Twenty years में आप पहुँच जाएँगे 98 लाख के कॉर्पस तक और इन्फ्लेशन एडजस्टेड इसकी वैल्यू होने वाली है 37 लाख की और 40 साल के फिगर आपके सामने। आप में से कुछ लोग बोल सकते हैं कि अनंत हमें 12% नहीं, हमें तो 15% का रिटर्न मिलेगा। अगर आपको 15% का रिटर्न मिलेगा तो आपके कॉर्पस अकॉर्डिंगली चेंज हो जाएँगे और आपके कॉर्पस यहां पे 30 करोड़ का हो जाएगा अगर आपको 15% का रेट ऑफ रिटर्न मिल रहा है। मैं हमेशा कहता हूं कि आपको 12% से रेट ऑफ रिटर्न नहीं बढ़ाना चाहिए अगर आप equity mutual fund में निवेश कर रहे हैं उसके बावजूद भी, क्योंकि किसी भी कंट्री में आपको क्या रिटर्न मिलेगा वो डिपेंड करता है कि उस कंट्री की सबसे पहले जीडीपी की ग्रोथ रेट क्या है, प्लस उधर इन्फ्लेशन क्या है।
अगर मैं आज के दिन इंडिया में मानता हूं कि मेरी जीडीपी की ग्रोथ रेट है सात परसेंट और इन्फ्लेशन भी है आज के दिन मेरे पास रफली पांच परसेंट के आसपास का, तो ये दोनों को कैलकुलेट करने के बाद मेरा बारह परसेंट का निकल के आता है। तो बारह परसेंट आपके equity मार्केट के रिटर्न्स की एक्सपेक्टेशंस होती है। सपोज करते हैं आने वाले समय में इंडिया की ग्रोथ रेट कम हो गई, पांच ही परसेंट रह गई और इन्फ्लेशन भी कम हो गया, तीन ही परसेंट रह गया, तो ऑब्वियसली आपके equity मार्केट के रिटर्न्स भी आठ परसेंट की एक्सपेक्टेशन से आप काम करेंगे, पर एट द सेम टाइम आपका इन्फ्लेशन भी कम हो गया है तो अपने आप एडजस्ट हो जाएगी चीजें, आपको सोचने की जरूरत नहीं होती है। तो ये हो गया सारे फिगर। आपको कभी भी अपने रिटर्न्स को नहीं बढ़ाना होता। आप कहते हो कि मेरे ग्यारह करोड़ से काम नहीं होगा, तो आप अपने इन्वेस्टमेंट के अमाउंट को कैसे बढ़ाएंगे उस पर फोकस करिए। दस हजार की जगह आप बीस हजार की एसआईपी करेंगे, अपने आप आपका वो अपने आप आपका ग्यारह करोड़ का कॉर्पस तेईस करोड़ तक पहुंच जाएगा। चालीस सालों में आप चेकआउट कर सकते हो। तो हमेशा अपने इन्वेस्टमेंट के अमाउंट को बढ़ाने की बात करिए। ये तो हो गई आपकी बेसिक एसआईपी। एसआईपी तो अच्छी है पर इतनी अच्छी भी नहीं है। इस एसआईपी को आप बेटर कर सकते हो with the help of a tool जिसका नाम होता है स्टेप अप एसआईपी। अब स्टेप अप एसआईपी होता क्या है, सिंपल लैंग्वेज में समझिए। देखिए, हर साल हमारी इनकम बढ़ती है। यूजुअली हम मानते हैं कि हम अपनी लाइफ में प्रोग्रेस करते हैं। इस साल अगर मैं सौ रुपए कमाता तो नेक्स्ट साल मैं कोशिश करता हूं एटलीस्ट एक सौ दस रुपए कमा लूं या एक सौ पांच रुपए कमा लूं। तो हर साल हमारी इनकम बढ़ती रहती है। क्योंकि हमारी हर साल इनकम बढ़ रही है, आपको नहीं लगता कि हमारा हर साल निवेश भी बढ़ना चाहिए? बढ़ना चाहिए। आप में से काफी लोग होंगे भी सही जो हर साल अपनी एसआईपी को बढ़ाते हैं, पर कई बार क्या होता है इस प्रोसेस में आप डिले कर जाते हैं। आप कहते हैं यार छोड़, देखा जाएगा, अगले साल देखेंगे, इस साल तो चलने दे, जो एडिशनल पैसा आ रहा है इसे मैं कहीं खर्च कर देता हूं। इसी हैबिट को चेंज करने के लिए एक प्रोसेस होता है जिसका नाम होता है step up SIP. Step up SIP आप दो तरीके से बना सकते हैं। सबसे पहले होता है परसेंटेज वाइज। आप डिसाइड कर सकते हो कि हर साल मेरी एसआईपी दस परसेंट से बढ़ जानी चाहिए। इस साल अगर मेरे सौ रुपए जा रहे हैं तो अगले साल मेरे एक सौ दस रुपए जाएंगे, उसके अगले साल मेरे एक सौ इक्कीस रुपए जाएंगे। जो भी इस साल की एसआईपी है उसे दस परसेंट से मैं हर साल बढ़ाता रहूंगा। ये होता है पहला प्रोसेस जहां पे आप परसेंटेज इंक्रीज करते हो। दूसरा हो सकता है आप ये बोलोगे यार मुझे परसेंटेज इंक्रीज नहीं करना, पर हर साल आप मेरी एसआईपी को हजार रुपए से बढ़ा दो। इस साल दस हजार रुपए, अगले साल ग्यारह, फिर बारह, फिर तेरह, फिर चौदह। इस तरीके से हर साल आप अपने एसआईपी के अमाउंट को बढ़ा सकते हो। ये होती है स्टेप अप एसआईपी का दूसरा प्रोसेस। दोनों में से एक ऑप्शन यूजली आप चूज करते हो। अब हम एग्जांपल से समझते हैं कि अगर छोटा सा ही हम चेंज करते हैं और अपने एसआईपी के अमाउंट को बढ़ाते हैं और स्टेप अप करते जाते हैं। देखिए, आप में से कुछ लोग बोलोगे ये तो हमने ज्यादा निवेश किया इसलिए हमें ज्यादा कॉर्पस मिलेगा। तेल हमेशा तिल्ली से निकलता है। जितना आप निवेश बढ़ाओगे उतना ही आपके बड़े कॉर्पस तक पहुंचने की चांसेस होती है। और ये स्टेप अप एसआईपी एक ऐसा टूल होता है जिसमें आप अपना कॉर्पस बढ़ाते हो सिस्टमेटिकली। ऐसा नहीं कि आप अंधाधुंध बढ़ा रहे हो। इस साल आपने दस हजार रुपए की एसआईपी करी, अगले साल मैं सीधा ये नहीं कह रहा कि आप बीस हजार की करो, लॉजिकली नहीं है। हो सकता है आपकी इतनी इनकम ही ना बढ़ी हो, पर जब हम छोटे छोटे परसेंटेज से दस परसेंट आपको सूट नहीं करता, आप पांच परसेंट से बढ़ा सकते हैं। आप बोलते हो मुझे परसेंटेज के चक्कर में नहीं पड़ना, आप रुपीस में बढ़ा सकते हैं कि हर साल मेरी हजार, दो हजार, पांच हजार, दस हजार, बीस हजार रुपए से एसआईपी बढ़नी चाहिए। इस तरीके से आप प्रोसेस बना सकते हो।
अब मैं आपको स्टेप अप एसआईपी की कंप्लीट कैलकुलेशन समझाऊं और बैकएंड की चीजें समझाऊं, उससे पहले अगर आप चाहते हैं कि हमारी टीम आपको प्रॉपरली mutual fund प्लानिंग में हेल्प करे तो डिस्क्रिप्शन में आपको डिस्ट्रीब्यूशन का लिंक मिल जाएगा। mutual fund डिस्ट्रीब्यूशन हम लोग करते हैं आज के दिन all over the India, all over the world हमारे क्लाइंट्स है, जिनके लिए हम mutual fund प्रॉपरली डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। एक अच्छा साइजेबल कॉर्पस हम ऑलरेडी मेंटेन कर रहे हैं। आप चाहते हैं हमारी टीम से कनेक्ट करना तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, जहां पे जाके आप अपना फ्री कॉल बुक कर सकते हैं। हमारी टीम आपको हेल्प करेगी, उस कॉल पे प्रॉपरली आपको हेल्प करने की कोशिश करेगी और आप चाहेंगे तो हमारे साथ आप जुड़ पाएंगे और हमारी टीम फिर आपके लिए प्रॉपरली मैनेज करेगी। स्टेप अप एसआईपी को समझते हैं। अगर मेरे एग्जाम्पल में मैं लेता हूं कि हर साल मुझे एसआईपी सिर्फ ज्यादा नहीं दस परसेंट से बढ़ानी है, तो पहले साल में हमारा टोटल अमाउंट निवेश का हो जाएगा, आप चेकआउट कर सकते हो, एक लाख बीस हजार रुपए का, क्योंकि पहले साल मेरा कोई भी एसआईपी बढ़ा ही नहीं है, सेकेंड ईयर से बढ़नी स्टार्ट होगी। पर पांच साल तक हमारा टोटल निवेश का अमाउंट हो जाएगा seven lakh thirty two thousand rupees. इस seven lakh thirty two thousand की फ्यूचर में वैल्यू हो जाएगी nine lakh sixty five thousand. यहां पे तो मेरे को मिल रहा है nine lakh sixty five thousand, normally मुझे मिलता है एट लाख सेवन थाउजेंड, मतलब मुझे एडिशनल गेन हुआ है रफली वन लाख फिफ्टी एट थाउजेंड का। छोटे समय में आपको नहीं पता चलेगा कि स्टेप अप एसआईपी ने क्या फायदा करा, आपको लगेगा यार डेढ़ लाख रुपए तो एक्स्ट्रा क्या फर्क पड़ गया। रुकिए, थोड़ा टाइम दीजिए। दस साल बाद स्टेप अप एसआईपी में दस हजार रुपए निवेश करते करते आपकी फंड्स की वैल्यू हो जाएगी thirty three lakh twenty four thousand rupees, जो आपके नॉर्मल एसआईपी से होगा दस लाख रुपए ज्यादा। तीस साल बाद आपकी कॉर्पस की वैल्यू हो जाएगी eight crore seventy two lakh rupees step up SIP की मदद से, नॉर्मल एसआईपी से रफली पांच करोड़ पच्चीस लाख रुपए ज्यादा। सोच के देखिएगा, नॉर्मल एसआईपी में आपको यहां पे मिल रहे थे three lakh forty seven thousand rupees, यहां पे आपको मिल रहा है eight crore seventy two lakh rupees, जो नॉर्मल एसआईपी से पांच करोड़ रुपए, मतलब जितनी नॉर्मल एसआईपी होती है उससे डबल से भी ज्यादा आपको मिलेगा स्टेप अप एसआईपी में। और चालीस साल में आपके स्टेप अप एसआईपी का कॉर्पस हो जाएगा thirty four crore sixty three lakh rupees का, जो आपकी नॉर्मल एसआईपी से ट्वेंटी टू करोड़ नाइंटी थ्री लाख रुपीस ज्यादा होने वाला है। यह है आपके लिए कंप्लीट स्टेप अप एसआईपी की कैलकुलेशन, और आप समझ सकते हो लॉन्ग टर्म में जिस तरीके से एसआईपी ग्रो करती है, स्टेप अप एसआईपी और ज्यादा ग्रो करती है। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो आपको स्टेप अप एसआईपी के बारे में समझना जरूरी है, इससे पहले कि आप रैंडमली भागे और स्टेप अप एसआईपी करने का सोचें। अभी कुछ ऐसे फंड हाउसेस है जहां पे स्टेप अप एसआईपी का ऑप्शन नहीं है। अगर आपकी पर्टिकुलर एसआईपी में स्टेप अप एसआईपी का ऑप्शन नहीं है तो आप हर साल अपनी एसआईपी को खुद बढ़ा सकते हैं, उससे भी मैं as an step up SIP calculate कर लूंगा, मान लूंगा। सेकंड, हो सकता है कि आपने ऑलरेडी अपनी एसआईपी चला रखी हो, तो हर बड़ी में काम करने की कोई जरूरत नहीं होती। स्टेप अप एसआईपी एक नया कंसेप्ट है, यह नहीं है कि ऐसा कंसेप्ट हमारे पास दस साल पहले अवेलेबल था, एक कंपैरेटिवली नया कंसेप्ट है जो हमारे सामने आया है। तो धीरे-धीरे आप बढ़ा सकते हैं, प्रॉपरली मैनेज कर सकते हैं और स्टेप अप एसआईपी में कन्वर्ट हो सकते हैं। स्टेप अप एसआईपी में कन्वर्ट होने के लिए आपको एग्जिस्टिंग एसआईपी रोक के सेम अमाउंट की सेम फंड में स्टेप अप एसआईपी चलानी पड़ेगी।
अगर आपका फंड प्रॉपरली हमारी टीम मैनेज कर रही है और अभी तक आपने स्टेप अप एसआईपी के ऑप्शन को चूज नहीं किया है तो आप हमारी टीम से कनेक्ट कर सकते हैं। वो प्रॉपरली चेक करके बताएंगे कि क्या ऑप्शन आपके लिए फीजिबल है। परसेंटेज वाइज अगर फीजिबल नहीं हो पा रहा, प्लेटफॉर्म पे एग्जीक्यूट नहीं हो पा रहा, तो अमाउंट वाइज भी कर सकते हैं। अगर मेरी महीने की अभी पचास हजार रुपए की एसआईपी चाहती है तो मैं ये इंश्योर कर सकता हूं कि हर साल मेरी एसआईपी पांच हजार या सात हजार रुपए से बढ़ जानी चाहिए। इस तरीके से भी हम स्टेप अप का यूज कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर मेरी दस हजार रुपए की एसआईपी है, मुझे परसेंटेज में नहीं बढ़ाना, मैं चाहता हूं कि हर साल मेरी दो हजार रुपए एसआईपी बढ़ जाए, तब भी आप देख सकते हो आप एक अच्छे कॉर्पस तक पहुंच जाओगे और प्रॉपरली आपकी स्टेप अप एसआईपी की कैलकुलेशन हो जाएगी। यहां पे भी आपका 29 करोड़ का कॉर्पस बन जाता है, जो एक सफिशिएंट कॉर्पस होता है नॉर्मल एसआईपी से ऑलमोस्ट डबल से भी ज्यादा 40 सालों में। आई होप ये दोनों पॉइंट्स का आप ध्यान रखेंगे। अगर प्रॉपरली निवेश करने में मदद चाहिए हमारी टीम की और अपने लिए एक फ्री कॉल बुक कराना चाहते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। स्टेप अप एसआईपी को यूज करिए, काफी काम आएगा। इसके बैकएंड की कैलकुलेशन भी ये रही, सारी की सारी प्रॉपर कैलकुलेशन जो आपको यहां पे दिख जाएगी। ये बैकएंड की कैलकुलेशन हो रखी है। अगर आप चाहते हैं कि जो शीट है इसको भी मैं आपके लिए प्रॉपरली अवेलेबल कराऊं और इसी वीडियो के लिंक में या किसी भी तरीके से आप तक पहुंचा दूं। फॉर एग्जांपल, हमारा जो फ्री Telegram Channel है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस Telegram Channel पर मैं ये सिंपल स्टेप अप एसआईपी की कैलकुलेशन आप तक पहुंचा दूं और आपको प्रोवाइड कर दूं, तो कमेंट में जाके जय हिंद टाइप कर दीजिएगा। जितने आपके मुझे कमेंट मिलेंगे मुझे पता लगेगा कि आपको रिक्वायरमेंट है और ये मैं open for all free Telegram पे आप सभी के लिए शेयर कर दूंगा। Happy learning and I will see you very soon.